साथियों, डिफेंस से जुड़ी हर छोटी छोटी जरुवत के लिए विदेशों पर निर्भरता हमारे देश के स्वाभीबान, हमारे आर्थिक नुकसान के साथ ही रण नितिग रुप से बहुत ज़्यादा गंबीर खत्रा है। इस्तिती से देश को भार निकालने के लिए 2014 के बाद हमने मिशन मोड पर काम शुरू किया है। बीते दसकों की एप्रोच से सिखते हुए है। आज हम सब का प्रयास उसकी ताकत से नए डिफेंस इकोसिस्टिक वाविकास कर रहे हैं। आज डिफेंस आरेंडी को प्राइवेट सेक्टर, एकेडेमिया, MSME और स्टार्ट अप्स के लिए खोल दिया गया है। अपनी पब्लिक सेक्टर, डिफेंस कपनियों को हमने अलग-अलग सेक्टर में संगधित करवुने एक नई ताकत दी है। आज हम यह सुनिशित कर रहे हैं कि IIT जैसे अपने प्रीवियन इंस्ट्यूशन को भी हम डिफेंस, रिसर्च और इनोवेशन से कैसे जोड़े। हमारी यहां तो कठिना यह है कि हमारे टेक्निकल इनिवर्सिटी या टेक्निकल कॉलेजिस या इंजिनिरिंग की दुनिया वहां डिफेंस के एक्विप्मेंट डिलेटेड को कोर्स ही पढ़ाए नहीं जाते। माल लिए है तो भार्च मिल जाएगा यहां कहां पढ़ने की जरूत है। यह यह हमारी पूरी एने एक दाइरा ही बदल चुका था जी। इसमें हमने लगातार बढ़लाव लाने के कोशिश किये। डियाडियो और इस्वरों की कटिंग एड टेस्टिंग इस सुविधाओं से हमारी वाओं को स्टार्टप्स को ज्यादा से ज्यादा बल मिले यह प्रयास किये जा रहे हैं। मिसाइल सिस्टिम, सबमरीन, तेजस फायरत, फायटर जेट्स जैसे अनेक साजो समान जो अपने तय लक्षों से कई कई साल पीछे चल रहे थे। उनको गती देने के लिए हमने साइलोस को दूर किया। मुझे खुशी है कि देश के पहले स्वदेश निर्मिट एरक्राप, एरक्राप केरियर के कमिशनिंग का इंतजार भी बहुत जल्द समाप्त होने वाला है। NIIO, IDEXO, या फिर TDEK, ये सभी आप मनिर्भरता के ऐसे ही विराठ संकल्पों को गती देने वाले हैं।